हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। India DTH electronics YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है अजीत कुमार। दोस्तों आज मैं फिर से एक नए वीडियो के साथ आ गया हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेशन दोस्तों आपको आगे भी मिलती रहेगी। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे पीछे LED TV लगा हुआ है, देखिए, और इसमें ये कलर बदल रहा है। दोस्तों ये LED TV में ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तो वो भी मिनटों में ठीक कर सकते हैं।
आपके भी कैसा हो गया।
जी हाँ दोस्तों, मैकेनिक के बुलाने की जरूरत नहीं है, खुद से आप लोग बहुत ही आसान तरीके से ठीक कर सकते हो ऐसी प्रॉब्लम आ जाए। देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो इस प्रॉब्लम को मिनटों में ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है, तभी आपको समझ में आ जाएगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये रिमोट है, कितना भी इसको कोशिश कर लें इसको काटने के लिए, देखिए ये काम कर रहा है रिमोट, देखिए यहाँ पे जल रहा है ना। लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो भी यहाँ पे मेनू वगैरह जो भी हम यहाँ पे मेनू वगैरह जो भी हम यहाँ पे बटन दाब रहे हैं, लेकिन फिर भी ये कलर नहीं हट रहा है। और आपको दिखा देते हैं कि इसको स्विच से हम इस स्विच से ऑफ करेंगे, देखिए ऑफ हो गया, फिर ऑन करेंगे पेपर भी वही प्रॉब्लम आएगा, कलर शो ही होता हुआ नजर आएगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक छोटी सी वीडियो है दोस्तों, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। देखिए यहाँ पे देखिए सेम वही प्रक्रिया हो रहा है दोस्तों, मैंने रिमोट भी रख दिया, फिर से आपको दिखाने के लिए एक बार और आपको दिखा देते हैं। देखिए ऑफ कर दिया बटन से, फिर देखिए ऑन करूंगा और यहाँ पे रिमोट रखा हुआ है कि आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा दूं। तो दोस्तों देखिए 100% आप लोग घर पे आसानी से ठीक कर सकते हैं, मैकेनिक बुलाने की जरूरत नहीं है दोस्तों, केवल घर पे। देखिए चेंज हो रहा है ऑटोमेटिक। जी हाँ दोस्तों, तो इस प्रॉब्लम को दोस्तों आप लोग बहुत ही आसान तरीके से ठीक कर सकते हो। तो कैसे ठीक करना है आपको लाइव प्रूफ के साथ इस वीडियो में दिखाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा तो आपको मालूम चलेगा। तो कैसे ठीक करना है चलिए आपको बता दें, बैक कैमरे से आपको बता देते हैं कि कैसे इस प्रॉब्लम को, जब भी आपको LED TV में ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तो मिनटों में आप बहुत ही आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। और दोस्तों लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को फटाफट से शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो चलिए आपको दिखाते हैं दोस्तों कि कैसे ये प्रॉब्लम को ठीक किया जाता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे मैं बैक कैमरा से आपको दिखा रहा हूँ, ये कोई फेक वीडियो नहीं है दोस्तों। यहाँ पे कलर शो हो रहा है, तो आपको क्या करना है, इसको देखिए ध्यान से देखिए, इसको पहले यहाँ से हम ऑफ करेंगे। तो दोस्तों ऑफ हो गया और कुछ देर यानी ये 30-40 सेकेंड के बाद हमको चालू करना है, लेकिन चालू करेंगे फिर भी 30-40 सेकेंड के बाद भी इसको चालू करेंगे ना तो सेम वही प्रक्रिया आएगा, मतलब कलर शो होता ही नजर आएगा। तो आपको कुछ देर इसको ऑफ करिए, उसके बाद चालू कीजिए, देखिए फिर भी वही प्रक्रिया, मतलब वही सेम नज़र आएगा। देखिए एक बार दिखा देता हूँ। देखिए जैसे ही चालू किया और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए दोस्तों सेम वही प्रक्रिया रहा है। तो क्या कीजिए, इसको ऑफ कीजिए और फिर इसको ऑन कीजिए और जो पावर बटन होता है ना इसको दबाए रखिए, इसको दबाए रखिए, ये प्रॉब्लम हॉल हो जाएगा। देखिए इसको ऑफ करिए और इसको पावर को दबाए रखें, फिर से इसको ऑफ कर दिए हैं। देखिए ऑफ हो जाने दीजिए, ऑफ हो जाए जल्दी से। हाँ ऑफ हो गया। उसके बाद इसको हमको बटन को दबाए रखना है। देखिए पहले यहाँ पे इस बटन को दबाए रखना है, उसके बाद हमको बटन, जो बटन है इसको ऑन करना है। देखिए ऑन हो रहा है, देखते रहिए दोस्तों, ये कोई फेक वीडियो नहीं है। और इसको हम अब छोड़ने वाले हैं। देखिए ठीक हो गया, हंड्रेड परसेंट ठीक हो गया। तो ऐसे ही करना है दोस्तों, आपको पहले इस बटन को लाइन वहां से ऑफ कर देना है और इस बटन को दब, जो पावर बटन है इसको दबाकर रखना है। उसके बाद आपको टीवी का बटन ऑन करना है और दोस्तों ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, देखिए अब हमारा टीवी सही तरीके से वर्क करने लग गया। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तो मिनटों में आप लोग बहुत ही आसान तरीके से घर पे ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ और दोस्तों को शेयर करो और लाइक अवश्य करो और क्या बोलें सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।